स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. बीजेपी अक्सर विपक्षी पार्टियां बीजेपी पर राजनीति का वाशिंग मशीन होने का आरोप लगाती हैं, यानी जो बीजेपी में शामिल हो गया उसके भ्रष्टाचार के दाग धुल जाते हैं। राजस्थान के जयपुर में ऐसी एक खबर आई, यहां कांग्रेस के 8 पार्षद बीजेपी में शामिल हुए। उन पर लगे कथित भ्रष्टाचार के दाग धोने और सनातनी बनाने के लिए पार्टी ने एक अनोखा तरीका अपनाया। उन पर गंगा जल और गौमूत्र के मिश्रण का छिड़काव किया गया। हवा महल विधानसभा सीट से बीजेपी विधायक Balmukund Acharya ने उन पर गंगा जल और गौमूत्र छिड़का। दरअसल बीजेपी ने भ्रष्टाचार के आरोपों के बाद जेएमसीएच के मेयर मुनेश गुर्जर को पद से हटा दिया था और उनकी जगह कुसुम यादव को उम्मीदवार बनाया था। कुसुम यादव को कांग्रेस के 7 पार्षदों और एक निर्दलीय पार्षद का समर्थन मिला था। 25 सितंबर को ये आठों पार्षद बीजेपी में शामिल हो गए। कुसुम यादव के पदभार संभालने से पहले 26 सितंबर को Balmukund Acharya ने जेएमसीएच परिसर पार्षदों और अधिकारियों का शुद्धिकरण किया। Balmukund Acharya ने बताया कि शुद्धिकरण से सभी अशुद्धियों को दूर किया गया है। अब जयपुर नगर निगम में पवित्रता का माहौल रहेगा। वहीं कांग्रेस नेता प्रताप सिंह खाचरियावास ने इसे नाटक करार दिया है।
सवाल इस बात पर नहीं है गंगाजल गोमूत्र पे, सवाल इस बात पर है हिंदुस्तान की, सनातन की, वैष्णवों की परंपरा से कांग्रेस को आपत्ति है, एलर्जी है। अभी वहां पर कुछ और करवा देते हैं ना हम, तो कांग्रेस उससे राजी हो जाती, क्योंकि हम सनातनी लोग हैं, पूजा पाठ भगवान में विश्वास रखने वाले लोग हैं। हर काम की शुरुआत में गणेश जी की पूजन करते हैं, आरती लेते हैं, आरती के बाद में जल का छींटा देते हैं, तो वही पूजा पाठ करके एक जल का छींटा सबको लगाए। सारे वर्ग के लोग थे, सारे धर्म को मानने वाले लोग थे, वो भी उसमें शामिल हुए ही है ना पूजा में, प्रार्थना में। उन्होंने भी प्रार्थना की है कि बहुत अच्छा हुआ भगवान, हम आपने सुनी और भा-, भाजपा का बोर्ड बना, मेयर आ गई, अब जयपुर का विकास होगा।
इनकी इमेज ऐसी हो गई है। मैं बाबा से रिक्वेस्ट करूंगा, बाबा आप पहली बात तो बाबा ऐसे नहीं होते, और आप विधायक हैं तो आप विधायक भी ऐसे होते हैं क्या? आप ये बताइए, आप अपने आप को बाबा कहलवाना चाहते हैं, बाबा कहलवाइए आप, लेकिन आप विधायक तो बनिए ईमानदारी से। आप हाथ में वो बिस्लेरी की बोतल वहीं से खरीद कर ला रहा है, उसी को पी रहे हैं, उसी को गंगाजल बना के आप छिड़का रहे हैं। आप कह रहे हैं कि साहब ये जो कांग्रेस के पार्षद है ये अपवित्र है, तो उन कांग्रेस के पार्षद आप, आप सनातनी हो गए। कौन सनातनी हो गया? आप ही ठेकेदार है क्या पूरे सनातन के उसके? और वो यदि अपवित्र हैं तो उन पार्षदों को आप कह दो, फिर आप उनको उनकी मदद से आप क्यों बना रहे हो कार्यवाहक में?
अब शुद्धता की गई है ये तो कहना है विधायक जी का। कांग्रेस उस पर हमलावर है, कह रही है कि ये तो सिर्फ और सिर्फ नाटक किया गया है। बीजेपी कह रही है, बालमुकुंद कह रहे हैं कि ये सनातन धर्म से या सनातन परंपरा से आपत्ति है कांग्रेस को, इसीलिए इन तस्वीरों पर या इस पूरे घटनाक्रम पर कांग्रेस हमलावर है। लेकिन विजय जी, क्या अब विपक्ष को वो वाशिंग मशीन मिल गई या वो तरीका मिल गया जो बीजेपी के पास है, जिसे अक्सर पूछा जाता है कि बताइए कौन सा तरीका है आपके पास जिससे आप भ्रष्टाचारियों को बेदाग कर देते हैं, तो ये त, यही तरीका है क्या इन लोगों के पास?
प्राची जी, अभी जब हम पहले ब्रेक से पहले किसी खबर पर चर्चा कर रहे थे, किसी खबर की चर्चा कर रहे थे, अब इसकी कर रहे हैं, तो मुझे वो कहावत याद आती है कि लगता है कि पूरे कुएं में ही भांग घुली हुई है। इसके अलावा क्या टिप्पणी करें। हालांकि बालमुकुंद जी मेरे शहर से हैं, जयपुर से विधायक है, हवा महल क्षेत्र से, हवा महल क्षेत्र से विधायक है, और वो पहले अपना हिंदू धर्माचार्य के तौर पे अपना प्रवचन कथावाचक के तौर पे काम किया करते थे, और जिस दिन वो विधायक बने उसी दिन उन्होंने कुछ ऐसा कमेंट किया था कि भारतीय जनता पार्टी को उनको रेस्ट्रिक्ट करना पड़ा था, समझे।
हवा महल से।
तो अभी उनको ये तय करना कि वो हिंदू कथावाचक के तौर पर रहना चाहते हैं, विधायक के तौर पर रहना चाहते हैं, और अब ये शुद्धिकरण कर रहे हैं। अगर इतने ही अशुद्ध पार्षद थे तो बीजेपी में लाना ही नहीं चाहिए था उनको, कांग्रेस से इतने अशुद्ध पार्षदों को बीजेपी में लाने का। अब ये सब बातों पर टिप्पणी करना भी उनको मौका देना है, मैं ऐसा समझता हूँ। मैं ऐसे सब बातों में कोई बहुत वो नहीं करता कि क्या टिप्पणी की जाए। अभी आप टिप्पणी करेंगे तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि आप हिंदू धर्म पर फिर से हमेशा टिप्पणी करते रहते हैं।
नहीं, आप करते रहिए। वो एक, एक वो भी वो भी एक वो भी एक विचार है।
नहीं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसका एक संवैधानिक व्यवस्थाओं में पार्षदों को बीजेपी में लाना, अरे आप घर पर जहां पर बुलाते हैं वहां पर करिए, जो भी शुद्धिकरण करना था घर पर कर लेते हैं। नगर निगम के कार्यालय में ये जो सारा सार्वजनिक तौर पे धर्म का एक दिखावा इस्तेमाल करने की जो आदत है ना, उसको मैं पसंद नहीं करता, और मैं टिप्पणी उस पर करना नहीं चाहता कि क्या टिप्पणी की जाए इन पर।
हम्म, आप टिप्पणी करेंगे हर्षवर्धन जी?
नहीं, टिप्पणी क्या करना है, वो तो बढ़िया इस बहाने Kahani Kursi Ki जैसे शो में आचार्य जी को बढ़िया फुटेज मिल रही है, वो इसको आगे बढ़ाएंगे।
मौका मिल गया।
और हालांकि आप ध्यान से अगर देखें तो आचार्य जी ने बड़े मजे से वो सच बता दिया। उन्होंने कहा जैसे हम घर में पूजा करते हैं, अभी तो हर किसी को पता है, आप किसी भी जगह सत्यनारायण भगवान की पूजा सुन, सुनते हैं तो उसके बाद पूरे घर में आप वो छिड़काव करते ही करते हैं, आरती पूरे घर में लेकर जाते ही जाते हैं। ये सामान्य हिंदू परंपरा है। अब लेकिन चूंकि इसको खबर बनाना है तो उसमें एक शब्द जोड़ दिया शुद्धिकरण, अब उसको शुद्धिकरण कर दिया। अब जितने लोग आए हैं वो भी उसी तरह से पूजा सुनते होंगे, वो भी उसी तरह से गंगाजल का एक तरह से कहें कि पूरे घर में वो जाके छिड़क देते होंगे, वैसे ही वो भी आचमन करते होंगे तीन बार करके, वो तो सब वही करते होंगे। मुझे लगता है ये खबरों में बने रहने की भी एक कोशिश है। लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा, आचार्य बालकृष्ण जी से बड़ी उम्मीदें भी हैं। जब आप भगवा पहनकर इस तरह से विधानसभा में पहुंचते हैं, निश्चित तौर पर ऐसे लोगों की आवश्यकता होती है जो अपने धर्म समाज की चिंता करें, उसको आगे बढ़ाएं। लेकिन एक उसकी लक्ष्मण रेखा होती है, वो प्रहसन की तरफ न जाए, ये भी ध्यान रखना उन्हीं की जिम्मेदारी होती
बाल, ये बालमुकुंद जो विधायक है अभी हवा महल से, बड़े कंट्रोवर्शियल शुरुआत से रहे। जब विधायक बने तो कहा हवा महल में मेरे क्षेत्र में कोई भी नॉनवेज की दुकानें नहीं चलेगी, मीट मटन नहीं बेचा जाएगा। बहुत विरोध हुआ तो बोले कि मैं इनका शुद्धिकरण करूंगा, और फिर वहां पर इन्होंने गंगाजल लेके गए उनकी दुकानों पर, गंगाजल छिड़का दुकानदारों पर कि अब आप शुद्ध हो गए, शुद्धता के साथ आप नॉनवेज बेचो।
तो बाल मुकुंद तो हमेशा से इस तरह के काम करते रहे हवा महल के अंदर। जब विधानसभा में का मुख्यमंत्री बनने की बात चल रही थी कि वसुंधरा नहीं बनेगी, तो उनको लगा कि मैं भी मुख्यमंत्री बन सकता हूं, तो उस समय उनका व्यवहार भी उस तरीके से होने लगा था कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा तो प्रदेश के अंदर कैसा होगा, मैं दूसरा योगी आदित्यनाथ बन सकता हूं राजस्थान को लेके, मैं छोटा योगी आदित्यनाथ बन सकता हूं राजस्थान को लेकर। तो balmukund acharya का रहा और बेसिकली जो मामला रहा ये मेयर को लेकर रहा है। देखिए, जयपुर नगर निगम में कांग्रेस का बहुमत था, कांग्रेस की मेयर थी, अभी बर्खास्त कर दिया गया है। यह निर्दलीय जो जीती है उसको अभी मेयर बनाया गया और भारतीय जनता पार्टी के साथ आठ कांग्रेस के एमएलए आ गए। टोटल वहां पर 100 पार्षद थे, 100 में से भी तिरपन भारतीय जनता पार्टी के पास आ गए, क्योंकि आठ कांग्रेस के पार्षदों ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया और उसके आधार पर कुसुम यादव निर्दलीय को मेयर बना दिया गया। अभी कार्यवाहक बन गई है। खबर यह भी आ रही है कि जो अभी डेप्यूटी मेयर है वहां से असलम फारूकी, उनको भी अविश्वास प्रस्ताव लाकर हटाया जाएगा। वो कांग्रेस के दस तारीख को वहां पर उनको हटाकर वहां पर भारतीय जनता पार्टी अपना उप महापौर बनाने वाली है।
हम्म।
तो चूंकि अब वो वहां पर तोड़फोड़ हो चुकी है, आठ मेरे आपके आपके आठ पार्षद आपके चले गए भारतीय जनता पार्टी के साथ, तो तय था कि भारतीय जनता पार्टी का वहां मेयर बनेगा। तो ये पूरा एक राजनीतिक मामला था। उस राजनीतिक मामले में जाकर उन्होंने और अपनी बेहतर राजनीति में कैसे कर सकता हूँ, सबसे अलग कैसे दिख सकता हूँ, इसके उन्होंने एक ये तरीका अपनाया। ठीक है, हिंदू धर्म गुरु है तो वो शुद्धि के लिए
धार्मिक
चर्चाओं में कैसे आ
गोमूत्र का
गुरु तो बोलते ही
सकते हैं?
और गंगा जल का इस्तेमाल करेंगे ही।
नहीं, कथावाचक है।
अब देखिए चर्चाओं में कैसे आ सकते हैं ये उन्होंने बताया है।
नहीं सुनो, ऐसा ऐसा अति प्राची, अगर किसी को पार्टी में शामिल करके हम सीधे माला पहना दें और ले आए तो उसमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर थोड़े शुद्धिकरण की प्रक्रिया अपना दी जाए तो वो समस्या हो जाएगी।
हाँ।
ये बात सही है कि शुद्धिकरण आंतरिक होती है, मनुष्य जो है अंदर से ही पवित्र हो सकता है, लेकिन हमारे यहाँ सभी धर्मों में शुद्धिकरण की, अपराध स्वीकृति की, प्रायश्चित के कुछ विधान है। तो अगर उसकी एक शुरुआत किसी तरीके से की गई है कि भाई आप यहाँ, एक तो बीजेपी दूसरी पार्टियों से ला के शामिल कर रही है, ऐसे ही उसके यहाँ व्यापक असंतोष और बाकी चीजें हैं, और वो आ करके बदलते हैं नहीं बदलते हैं ये भी सामने दिखाई देता है।
ठीक है।
लेकिन शुद्धिकरण की प्रक्रिया में गंगा जल, गोमूत्र, उसके तो पाप विमोचन मंत्र से पाप के विमोचन तक का हमारे यहाँ प्रावधान है। और आज कोई करेगा तो उसको मजाक लगता होगा। अगर शुद्ध कर्मकांड रीति से किया जाए, व्यक्ति को बैठा के उसका अंतर मन बदलने के लिए हो, तो उसका असर होता ही होता है। यह जरूर राजनीति में इस प्रकार का प्रयोग करने के पहले जरूर समझना और सोचना चाहिए कि जिस व्यक्ति पर हम कर रहे हैं क्या वाकई वो व्यक्ति अभी उसके योग्य हो गया है।
हम्म। देखिए वो तो बता भी रहे हैं कि मैं क्यों कर रहा हूं, किस लिए कर रहा हूं, चूंकि कांग्रेस से आए हैं, कांग्रेस ने भी उस पर पलटवार कर दिया, यानी जो चाहिए था विधायक जी को वो तो इस खबर के जरिए उन्हें मिल भी गया है, चर्चा भी है और कांग्रेस के निशाने पर भी वो आ गए हैं कि ये सब कुछ नाटक कर रहे हैं। अब देखिए राजस्थान की एक और खबर है जो इस वक्त चर्चाओं का विषय बनी हुई है। खबर यह है कि डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा के बेटे का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है।
इस वीडियो में उनके बेटे पर जयपुर में ट्रैफिक नियम तोड़ने और पुलिस एस्कॉर्ट का गलत इस्तेमाल करने का आरोप है। वायरल वीडियो में खुली जीप में चार युवक दिखाई दे रहे हैं, जिससे, जिसमें से एक को डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा का बेटा और बगल में बैठा युवक कांग्रेस नेता पुष्पेंद्र भारद्वाज का बेटा बताया जा रहा है। ये जीप जयपुर की सड़कों पर घूम रही है और उसके पीछे राजस्थान पुलिस की गाड़ी स्कॉट कर रही है। वीडियो में साफ दिख रहा है कि जीप में सवार युवक ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं। जो पुलिस की गाड़ी डिप्टी सीएम के बेटे को स्कॉट कर रही है वो परिवहन विभाग के नाम से रजिस्टर्ड है और परिवहन विभाग राजस्थान के डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा के अधीन हो जाता है। ऐसे में सोशल मीडिया पर इस वीडियो को लेकर लोगों में गुस्सा देखने को मिल रहा है। हालांकि इस वीडियो की पुष्टि हम नहीं करते हैं, लेकिन इस वीडियो पर जो सवाल खड़े हुए हैं उस पर जरूर चर्चा वो हम करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको सुनवाते हैं प्रेमचंद बैरवा का इस पर क्या कहना है।
ये मेरा बच्चा अभी सीनियर स्कूल में पढ़ता है और उसके साथ में स्कूल के बच्चे वो आपसी में दोस्त हैं और मैं तो माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूँगा इस बात को कि मेरे जैसे व्यक्ति को राजस्थान का उप मुख्यमंत्री बनाया और उप मुख्यमंत्री बनाने के बाद मेरे बेटे को अगर कोई भारी पैसे वाले लोग या उनको साथ बिठाते हैं, उनकी गाड़ी में बिठा लिया, तो उसने भी देखने का उसने मौका दिया है कि वो भी एक अच्छी गाड़ी को देखा है। तो मैं कहता हूं कि बच्चा है अभी और अभी तो 18 साल का भी नहीं हुआ, लेकिन वो लोग दे रहे हैं तो मैं तो धन्यवाद मानूंगा कि वहां तक आज मेरे बच्चे को भी पूछने लगे जब मुझे मुख्यमंत्री बनाया।
परिवहन विभाग के आपके पास है और फिर यातायात नियमों की धज्जियां उड़ रही है, इसको लेकर विपक्ष निशाना साध रहा है।
नहीं दे यातायात की कहाँ धज्जियां उड़ी?
ये जैसे हाथ को लेकर
आ, ऐसा नहीं है, उन्होंने तो कोई एस्कॉर्ट के लिए कहा, मेरे बच्चे की सिक्योरिटी के लिए पीछे चल रही थी मेरी गाड़ी, ना कि एस्कॉर्ट कर रही थी। लेकिन लोगों की भावना है, इस तरह की बातें नहीं करना चाहिए और कर रहे हैं तो ठीक है वो करे, लेकिन मैं मेरे बच्चे को और मैं बच्चों को कोई दोष नहीं देता हूं क्योंकि वो बच्चे एक स्कूल के दोस्तों के साथ थे और इसमें इस तरह की कोई ऐसी बात नहीं।
अब आपने डिप्टी सीएम को सुना, हर्षवर्धन जी, डिप्टी सीएम कम और पिता के तौर पर ज्यादा अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए नजर आ रहे थे, बच्चे के प्रति अपने प्यार को जता रहे थे कि क्या गुनाह कर दिया अगर एक महंगी गाड़ी में बेटा बैठ गया तो।
प्रणाम करेंगे इनको, गजब व्यक्ति हैं भाई ये। ऐसे लोगों को पता नहीं इनका मानसिक स्तर कहाँ गायब है। मतलब इनको जरा सा शर्म नहीं आ रही है। एक तो ये कि अब हम ये कह सकते हैं कि ये वीडियो सही है, अभी आपने कहा था ना कि हम इसकी जिम्मेदारी नहीं लेते हैं, अगर
वो तो खुद मान रहे हैं।
मान लिया।
खुद बैरवा जी मान रहे हैं तो इसका मतलब वीडियो सही है। अरे भाई वो जीप उसमें किस तरह का टायर लगा हुआ है, परिवहन विभाग के जितने नियम हैं सबका वो उल्लंघन कर रहा है, और आपका बेटा है क्या, कौन सी एलआईयू रिपोर्ट लगी जिसके आधार पर गाड़ी इस तरह से सिक्योरिटी के लिए एस्कॉर्ट करते हुए जाएगी? आपको तो बोलना चाहिए था बच्चा है, गलती हो गई, हम देखेंगे, दोबारा ऐसा नहीं हो। और अगर कोई इस तरह की गाड़ी, सरकार की गाड़ी उसके साथ साथ चल रही तो शायद आप करें, बड़े लोगों के साथ वो कौन सी गाड़ी देख लिया। आपका बच्चा अगर बड़े लोगों के साथ बैठ रहा है तो फिर तो आपके में भ्रष्टाचार के पूरे गुण आ जाएंगे। फिर तो आपको भी कोई बड़ा आदमी अपनी जीप में घुमा देगा, आपको बड़ा आदमी कोई चार्टर में घुमा देगा, आपको बड़ा आदमी कोई सेवन स्टार में घुमा देगा, दुनिया का ट्रिप दे देगा। पता नहीं, मैं, मुझे लगता है कि अगर बैरवा जी तक मेरी बात पहुंचे तो जरा अपने ही वीडियो को दो बार चलाकर देखें, सुने, बुद्धि शांत हो, कुछ समझ में आए, ईश्वर से यही कामना है।
वीआईपी कल्चर को खत्म बीजेपी करना चाहती है और ऐसे में एक डिप्टी सीएम का बेटा अगर ऐसे स्कॉट में घूमे और डिप्टी सीएम उसे जस्टिफाई करे, विजय जी, या समझ
उसमें गाड़ियां किसकी है? पुष्पेंद्र भारद्वाज साहब का बेटा बैठा हुआ है, पुष्पेंद्र भारद्वाज जो कांग्रेस के नेता है, उनका बेटा साथ में बैठा हुआ है, रहमत अली का बेटा उसमें साथ में बैठा हुआ है।
हम्म कांग्रेस।
ये सब वो लोग हैं जो कांग्रेस समझ जिन्होंने करोड़ों रुपए का व्यवसाय किया है और भारतीय जनता पार्टी उनके ऊपर करप्शन, भ्रष्टाचार का आरोप लगाती रही कि इन्होंने अनैतिक तरीके से पैसा कमाया है। आज उन्हीं के बेटों के साथ भारतीय जनता पार्टी के उप मुख्यमंत्री का बेटा आज सफारी करने जा रहा है, पुलिस को एस्कॉर्ट कर रही है और बैरवा साहब उसे जस्टिफाई कर रहे हैं कि मेरा बेटा भ्रष्टाचारी के बेटों के साथ घूम रहा, जिन्हें हम भ्रष्टाचारी कहते थे, जिनके खिलाफ लड़कर हम सत्ता में आए और उन्हों के साथ बैठकर मेरा बेटा पार्टी मना रहा है, सफारी कर रहा है और पुलिस सुरक्षा दे रही है। तो ये बता रहे हैं कि किस तरीके से कांग्रेस और भाजपा के लोग आपस में मिलकर चलते हैं। आपस में राजनीतिक रूप से बड़ी मतभेद होगा, परिवार के लोग आपस में मिलकर चलते हैं। वह गाड़ी उसी पुष्पेंद्र भारद्वाज की गाड़ी है जिस गाड़ी में बैरवा का बेटा साथ में लेके जा रहा है।
नहीं, आज तो भ्रष्टाचारी शब्द गायब है ना, बड़े लोग हो गए।
अब ऐसे ही ऐसे ही मनबड़ हो जाने पर कम उम्र के बच्चे कोई अपराध कर देते हैं, ऐसे ही सड़क पर वो सामान्य लोगों को टक्कर मार देते हैं, ऐसे ही लोग सत्ता के नशे में चूर होकर, अहंकार में होकर फुटपाथ पर गाड़ी चढ़ा देते हैं जिसमें सोते हुए लोगों की जान चली जाती है, ऐसे ही लोगों की गाड़ी से रेहड़ी पटरी वालों को ठोकर लग जाती है। अगर उसके बावजूद बैरवा जी को ये नहीं समझ में आ रहा है तो सचमुच ईश्वर उनको सद्बुद्धि दे, यही कामना की जा सकती
नहीं, जो एस्कॉर्ट कर रहे हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए।
नहीं होनी ही चाहिए। मैं तो कह रहा हूं ये ये मॉडिफाइड जीप है।
ये उनकी ड्यूटी नहीं है, ये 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 उनकी ड्यूटी नहीं है कि ये ये इसको इसको
नहीं नहीं, जो एस्कॉर्ट भी कर रहे हैं पुलिस के लोग,
हम्म
एस्कॉर्ट एस्कॉर्ट करें, आपकी दुर्भिसंधि हो सकती है, मेल करें।
एस्कॉर्ट की क्या जरूरत?
मैं इसको बोलता हूं सेक्रेट डील को आप ला रहे हो, उसके साथ काम कर रहे हो और आप चल रहे हो हीरो की तरह और आपको एस्कॉर्ट दे रही है उनके परिवहन विभाग का, तो मंत्रालय जाने का केस है। पता नहीं प्रेमचंद बैरवा को कैसे समझ में उनको नहीं आ रही है। ये बिल्कुल अस्वीकार है, बिल्कुल आपत्तिजनक है। इसी प्रकार की संस्कृतियों ने इस देश में अनेक ऐसे अपराध कराए हैं, अनेक देश में, मतलब हमारे यहाँ तो जो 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 कौन सा वो गोली मार दिया था अभी वो पिछले दिनों, वो वो जो है, नहीं जेसिका लाल का केस ही यही था, जो जो
अभी तो पिछले हफ्ते महाराष्ट्र वाली भी खबर आई थी जिसे
मनु शर्मा, मनु शर्मा,
जो जो इतनी, इतनी जो इतनी बड़ी घटना होती है, ऐसे अनेक
मनोज शर्मा।
अब वो तो फ्री भी हो गए हैं,
केस हुए हैं, ऐसे मामलों में पंजाब में हुए हैं, दिल्ली में हुए हैं। इसलिए ये तो ये तो बिल्कुल अस्वीकार है, ये अस्वीकार है और इस पर तो संज्ञान लेना चाहिए, न्यायालय को संज्ञान लेना चाहिए कि
बता दो रिवॉल्वर अभी है उनके पास।
हम्म।
कोई भी सरकारी गाड़ी कैसे किसी प्राइवेट आदमी को इस ढंग से स्कॉट कर सकती है।
सर ये न्यायालय नहीं, ये भाजपा की सरकार और
अब इस पर
ये भाजपा क्यों मुख्यमंत्री जी को भाजपा की जो लीडरशिप है उसको लेना चाहिए पहले तो,
भाजपा के संज्ञान में लेने का है। ये भाजपा की लीडरशिप देखे और मुझे लगता है कि राज्य सरकार भले नहीं देख पाए, केंद्र सरकार को इसको जरूर संज्ञान में लेना चाहिए।
संगठन को देखना चाहिए कि संगठन के।
अब देखिए इस पे कार्रवाई होगी और अब क्या कहेंगे डिप्टी सीएम, ये भी देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि अभी तो उन्हें सिर्फ ये लग रहा है।
और ये डिप्टी सीएम के बच्चे के लिए भी खतरनाक है, मतलब जो सोसाइटी में होगा नहीं होगा वो तो अलग मुद्दा है, जिस तरह से ये सारा कुछ हो रहा है
हाँ,
नहीं, अभी बैरवा साहब का दूसरा बयान आ जाएगा कि मैं दलित हूँ, ओबीसी हूँ, पिछड़े से आता हूँ, इसलिए मेरे बेटे की प्रगति लोगों को देखी नहीं जा रही है।
ये। हाँ
एक दलित का बेटा बड़ी गाड़ी में घूम नहीं सकता।
इसी दिशा में वो आगे बात भी तो ऐसी कर रहे हैं ना कि बड़ी गाड़ी में बैठा है, बड़े लोग उन्हें बैठा रहे हैं, चूंकि मुझे डिप्टी सीएम बना दिया गया इसलिए मेरे बेटे की पूछ हो रही है।
और
खैर आगे बढ़ रही हूँ, बात दिल्ली की कर लेंगे, जहां एमसीडी स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव को लेकर घमासान मचा है। आपकी तरफ से इस चुनाव के बहिष्कार का ऐलान कर दिया गया है। दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने इस बात का ऐलान किया। दरअसल एमसीडी स्टैंडिंग कमेटी के एक सदस्य का चुनाव होना है, इसके लिए कल शाम से रस्साकशी चल रही है। अब एमसीडी कमिश्नर ने आदेश जारी कर आज ही चुनाव कराने को कहा। सिसोदिया ने सवाल पूछा कि किसी चुने हुए सदन की बैठक की अध्यक्षता अधिकारी कैसे कर सकता है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि कॉरपोरेशन की सिटिंग बुलाने का अधिकार सिर्फ मेयर को है, लेकिन नियम कानून को तोड़कर नया आदेश जारी किया गया है। मेयर ने कमिश्नर को चिट्ठी लिखी है, आज के चुनाव को गैर कानूनी करार दिया है। हालांकि अपडेट इस वक्त यह है कि चुनाव के लिए वोटिंग जारी है। आम आदमी पार्टी ने इसका बहिष्कार किया है। कॉरपोरेशन की सिटिंग बुलाने का अधिकार सिर्फ मेयर को है, लेकिन नियम कानून को तोड़कर नया आदेश जारी किया गया है। ये आरोप आम आदमी पार्टी की तरफ से लगाए जा रहे हैं। मेयर ने कमिश्नर को चिट्ठी लिखी है, आज के चुनाव को गैर कानूनी करार दिया जाए।
सीडी के कानून में साफ साफ लिखा है कि कॉरपोरेशन का सिटिंग बुलाने की, सदन की सिटिंग बुलाने का अधिकार केवल और केवल मेयर को है और किसी को नहीं है। एलजी साहब नहीं बुला सकते, कमिश्नर नहीं बुला सकते, केवल और केवल मेयर सदन का वो बुला सकती हैं और मेयर उसकी, जब सदन होगा तो मेयर उसकी अध्यक्षता करेंगी। ये क्या है कि भाई एलजी साहब ने सदन बुला दिया और उसकी अध्यक्षता कोई ऑफिसर, कल को तो ये लोकसभा की अध्यक्षता कहेंगे कि होम सेक्रेटरी लोकसभा की अध्यक्षता करेगा। हम जनतंत्र में रहते हैं, हम डेमोक्रेसी में रहते हैं। दूसरा कानून में लिखा है कि जब भी सदन बुलाया जाएगा बहत्तर घंटे का उसमें समय दिया जाएगा। कोई काउंसलर बाहर चला गया, कोई काउंसलर अवेलेबल नहीं है, सबको टाइम की जरूरत होती है। ये क्या रातों रात, तो इनकी नीयत में खोट नजर आ रहा है, कुछ ना कुछ गड़बड़ करने की इनकी साजिश नजर आ रही है, जिस वजह से ये ताबड़तोड़ ये लगे हुए हैं। अभी मेरे को पता चला है मेयर ने शायद चिट्ठी लिखी है कमिश्नर को, उन्होंने आज होने वाले चुनाव को गैर कानूनी और असंवैधानिक घोषित कर दिया है।
आम आदमी पार्टी ने साफ कर दिया है कि हम इस चुनाव में हिस्सा नहीं बनेंगे क्योंकि ये अलोकतांत्रिक है, असंवैधानिक है। आखिर अधिकार किसी अधिकारी को कैसे हो सकता है कि वो आ, सिटिंग बुलाए, कॉरपोरेशन की सिटिंग को बुलाए, ये कैसे किसी अधिकारी के अधिकार क्षेत्र में हो सकता है? क्या वाकई में ये तर्क अरविंद केजरीवाल का ठीक है विजय जी?
देखिए, अरविंद केजरीवाल जो रूल बुक है उसके हिसाब से कह रहे हैं कि एमसीडी की बैठक होनी चाहिए, लेकिन इसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड क्या है कि अभी जो आम आदमी पार्टी के कुछ पार्षद है वो शिफ्ट हो गए, मूव कर गए, तो उससे उनको लग रहा है कि, और स्टैंडिंग कमेटी जो है, जो स्थायी समिति जिसे आप कहते हैं एमसीडी की, वो सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो सारा फंड का बंटवारा है, योजनाओं का काम जो है वो स्थायी समिति करती है, तो वो सबसे इंपॉर्टेंट है।
हम्म हम्म
अब उसमें यदि आपका एक पार्टी का मूवमेंट हो गया है तो इसलिए उनकी चिंता वाजिब है। लेकिन अब मेयर को बुलाना चाहिए कि अब ये वैसा का वैसा है जिसका खुद आम आदमी पार्टी ने जिक्र किया कि वो इस घटना पर अभी शायद बोले नहीं केजरीवाल साहब, लेकिन मैंने देखा कि वो मनीष सिसोदिया साहब इसका जिक्र कर रहे हैं कि वो चंडीगढ़ में जो मेयर का चुनाव हुआ था उसी रेफरेंस में इसकी बात कर रहे हैं कि चंडीगढ़ में भी उस तरह से एक अफसर को बुलाकर आपने वो चुनाव करवा दिया था और वो गलत हुआ था, फिर कोर्ट ने उसमें फैसला किया था।
हम्म उसका
अब इसमें वो कोर्ट में जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन इस पर ये काम हो रहा है। लेकिन मैं एक निवेदन कर दूं कि अरविंद केजरीवाल साहब पार्टी के बड़े नेता हैं और सब काम कर रहे हैं, वो मुख्यमंत्री जी को अपना काम करने थे, मुख्यमंत्री जी को साथ लेकर क्यों चल रहे हैं?
आप सर मतलब अब ये मैं कहूँगा कि आप सर बदमाशी कर रहे हैं उनके साथ।
जनतंत्र लोकतंत्र की बात कर रहे थे।
नहीं नहीं, मुख्यमंत्री जी हैं उनके साथ, वो उनके नेता हैं, लेकिन मैं कहूँ अभी बहुत कम समय बचा है सरकार के लिए, तो दिल्ली का काम करने दीजिए ना उनको।
नहीं तो बताएं कि न बताएं कैसे मुख्यमंत्री काम किया जाता है।
हम्म।
आप मतलब कुछ भी नहीं करने दे रहे हैं उनको। पहले ही भाजपा वालों ने बदमाशी करके जेल में डाल दिया था।
नहीं, ये हो सकता ये हो सकता है। नहीं नहीं, आतिशी जी मुख्यमंत्री के रूप में आगे पीछे बाएं दाएं उनकी एक बड़ी तस्वीर लगा के रखें कि मैं चल जरूर रही हूं, लेकिन चारों ओर के अरविंद केजरीवाल जी
बताएंगे ना कैसे क्या करना है।
सिर्फ आतिशी नहीं, भगवंत मान को लेकर साथ में चलते थे, तो पंजाब के मुख्यमंत्री को नहीं छोड़ा अरविंद
तो उनका ज... तो तो तो।
नहीं नहीं, मुझे लगता है आप लोग बेवजह वो समझा रहे हैं कि ऐसे ऐसे काम करना है, ऐसे ऐसे देखना।
केजरीवाल, तो भगवंत मान को लेकर चलते थे।